तू मेरी अधूरी प्यास प्यास तू आगई मन को रास रास अब तो तू आजा पास पास है गुजालिश है हाल तो दिल का तंग तंग तू रंग जा मेरे रंग रंग भस चलना मेरे संग संग है गुजारिश कहते तू हातो जिन्दगी जलनों से छूट के हसेगी मोती होंगे मोती राहों मेरी अधूरी प्यास प्यास तू आगई मन को रास रास अब तो तू आजा पास पास है गुजारिश मंत्री जी नमस्कार आईये आईये मंत्री जी का जनम दिन है अच्छा इसलिए तो एकनी दूर से मा का अशिरवाद लेने आए साब जी आपके जनम दिन पर माता रानी ने आपको नट्राज की रूप में दर्शन दिया है पिनायक तू विगनेश्वर तू सकल देवों के आदी देव हो तुम् विनायक तू विगनेश्वर तू करुणामय हो गुरुवे शर्णम सब के दिलों में तुम ही तुम हो उमापती के तुम कुमार हो पहली पूजा के हकदार तुम हो गणपती गणपती बन कर धरती की रक्षा करना तुम ही सब कुछ शिविके नन्दन मंत्री जी मंत्री जी बिना परसाद लिया आप कहां जा रहे हैं यह जा कर ले आओ आईये सब अजार रहे हो आओ टुम हो घुम हो शुम हो भूदा अजार यह आओ वो तुम हो जार अधल भूदा उदाओ ठूम हो भूजए ले घुम झाल, भूपो! 보다हिं यजल एस ब्होट? जोड़ो मुझे सफेर सुमो लाल शिकर फोर रेजिस्टिस्टिसन बोर्ड पूर्मूंचे आवाज देका लिए तो भून के रख़ोंगा अश्टा फिटिक्स नहीं है ओवर ओवर जोड़ो मुझे आपके रहे जाएगी इंडिया के तरे बाप की जागीर है जो ऐसे कामों से हिलके रहे जाएगी अपने नायक को पता चला तो तेरा बहुत बुरा हाल होगा तेरे नायक नहीं तुम्हें उठाने की सुपारी अपने भाई को दिये इसलिए तुम्हें उठाया है एक जरूरी कंसाइन्मेंट पास करना है लेकिन तुम साइन करने की बज़ा बक्वास किये जा रहा हो इसलिए कुछ दिन के लिए यहां रखने के लिए का है साप मुझे गलत मत समझना मुझे जो कहा जाता है मैं वही करता हूँ चाहो तो तुम्हारे नायक को भी उठाने की सुपारी दे दो उठा लाँगा तुम्हें दो गंटे में उठाया था फिर नायक को चार गंटे में उठा लाँगा एक जरूरी बात करने है शार्क मचलियों की जगह पे बोट पार्क किये बचने के लिए पानी में जंप लगाई तो सीधे शार्खेबू में जाएगा अगर नमस्ते जी नमस्ते बद्री क्या लफडा है मलार इस्ट में वहाँ वैल्यू कम है ना किसी और की जगह पर तुम लोग कैसे रह सकते हो बताओ मुझे आखिर जो खेती करेगा उसी की तो जमीन होती है सरकार एक जापल वारू अखीज कर रास्ते की लड़की पत्नी होती है क्या एक लड़की से रिस्ता बनाने के लिए भूल दे कर संगाई करकर मंडब डाल कर फिर शादी की रसम पूरी होती है उसी तर एडवांस दे कर एग्रिमेंट बनता है बहुत सारे काम होते हैं जैसे सर्व पावर रजिस्ट्रेशन करके ठपा मारके बहुत से काम होते हैं गवर्मेंट रूल तुम्हारे कितने बच्चे हैं पांच है साहब जानवरों की तरह हर साल एक बच्चा पैदा किये जा रहे हो इंक ना लगे इसलिए उंगली पर तेल लगा कर जाते हो नकली वोट डालने करेंगे तो सारे लोग मिलकर लफड़ा कर सकते हैं इसलिए यही पर करवा लो ठपा लगाने के समय लोगनात को अपने साथ में रखना है तो कि मैं देख लूँ अब आई इस नोगों को ले जाकर खाना किला कर माहिं के गटर में डालो हुआ है हुआ है क्या बाबू कॉलेज आ रहे हो क्या जी हाँ कौन से कॉलेज में जो कॉलेज खुला मिलेगा उसी में घोष जाओंगा समभल के बाबू हर देन एकी कॉलेज में जाना नहीं तो फच जाओगे मंदर में जाके एक भजन गाया भाई सब मुझे सादू समझने लगे पास में उनको पता चला होगा कि मैं कितना खतरनाक आदमी हूँ पूरे शहर में खलबली मची है मंत्री जी को बोर्ट में बंदी बना कर रखा है मेरे आदमी सिगनल मिलने तक कुछ नहीं करेंगे फोन कर लेजिये मंत्री जी तरह हुए है मैं बात कर लूगा चलता हूं मैं अब क्या हूँ हूँ यह लो ठीक है अपने पास रखो चलताओ क्या भाई παही भाई भाई करकर वही पोकार रह रहा है भाई का मतलब मैंने समझा नहीं काम का है लगा मेरे काम का है दून्डो तो जरा कहा है वो प्यास है जोर से लगी अभी देखो तो जरा यहीं कहीं नशे की मटकी छुपी होगी अब तो उसे भी ये भी ना हमें रहा जाए ना देखो तो हमें मिल ही गई एक दोल बजा मस्ति यारो कर लो डांस यारो कर लो खुल के मज़ा सब कर लो यहां एक दोली मारो धुनिया को धुनिय से कले ना तर के कभी ना तुम जीना स्यादा ना सोचो रे कल के बारे में होना है जो वो होके रहेगा हम है वो नाउजवा डरे ना किसी से जो जुमे गाए करे डांस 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 जो भी चाहो खालो पिलो चाहे जैसे यारो जी लो तांस मेरे साथ करो तांस ये बिंदास करो एश यारो कर लो मोज यारो कर लो लोज ऐसा मौका मिलता कहां मस्ती यारो कर लो डांस यारो कर लो खुल के मज़ा सब कर लो यहां हुआ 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 है ए मांगे से हक जब ना मिले बढ़के आगे तुम चीन लो प्यार से जब ना माने कोई ताकर से फिर तुम काम लो जो भी बोलो यारो अपनी जुबा से करके उसे तुम दिख लाओ चोश है कितना सीन में तुम्हारे हस्ती है क्या तुम बत लाओ दराना किसी से मैं धुकाना कभी भी मैं बन गया मैं यारो डाउन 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 जो भी चाहो खालो पिलो चाहे जैसे यारो जीलो है तांस मेरे साथ करो और तांस ये बिन दास करो बाआएगो!!! माने ना जबूर प्यार से कोई बाजू से अपने काम लों लड़नी हो जबूर जंग कोई हिम्मत से यारों काम लों जब तक है जीना बेधरक जीना जीवन के युद को है जीतना हमसे है समाना हम नहीं समाने से मुश्किल हमें है अब रोकना दर गया जो समझो मर गया वो जानो मानो कभी न तुम हार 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 जो भी चाहो खालो पीलो जै चाहे जैसे यारों जीलो जै टांस मेरे साथ करो अर टांस ये विंदास करो आशिया रो कर लो मौझया रो कर लो रोज ऐसा मौका मिलता कहां मस्तिया रो कर लो डांस या रो कर लो खुलके मजा सब कर लो यहां क्या हुआ यह हर दिल लड़कों के सब घूमदी रहती है ऐसी लड़कियों की वज़े से ही कॉलेज का नाम खराब हो रहा है पचास साल के बुड़क के साथ घाड़ी में जा रही थी उसके साथ मजे कर रही थी तू अपने आपको क्या बहुत बड़ी हूर परela समझती है वह तो बहुत बड़ा गुद्दसे है ना फीजा हट मार्केट में सिमकार बेशने के बहाने तो क्या बेशने मुझे पता नहीं मर्दों के साथ गुमना गलत बात नहीं है क्या हाँ जाओ दिन रात घुमते रहना बीमारी लगेगी जब फोल्ड रानी को एज हुआ है कहकर होल्डिंग पर तेरा फोटो लगाएंगे तब पता चलेगा तुझे कॉलेज कल बनके रहना कॉल गल मत बनना फिर कभी किसी किसा और घुमेगी नहुत तो चप्पल से मारूंगी याद रखना अ कि अ बइल चानल जैसा रर चोड़ी से दिल ले लिया हुआ है को राते हो और सुमो कहते हो पागल कहें मैंने अपना नाम आपको सुमों बताया माई नेम इस बैंग बहुत महेंगी गाड़ी है आई लाइक यू ए मैंटिन ज्यादा लगेगा गाड़ी चलाओंगा तो स्मूज चलेगी ना पर माइलेज नहीं मिलेगा न मैं मैंनेज कर लूँगा ओके ओके कह रही है एक बार मैंने एक लड़की तुम्हें ही देख रही है भाई है क्या लोगी धीमे धीमे जान मेरी कुमारी यह हाले दिल तुभी तो जाने रहे तेरे बिल जीए तो क्या जीए जैसे अंगोठी मौती बिल मुझे देख क्यों रहा है मैं तुमसे प्यार कर रहा हूं जानूं प्यार म मेरि नहीं करती मगर आजाना सुनकर हो जाये कि बिलांक दे खेलिकल आते जाते कुमारी कि पैं या लोगी धीमेreno, में इसा कूमारी आप्अना कर दो तू मैं उन्में सुमो ना में सफारी से कर अधे को सांधिर ऑन आकर जाख से उससे जाने तो भाई हमारे लाइक वाली फीगर उधर आ रही है वहां देखो मालोनी की गंगु भाई अरे अपनी गंगु भाई बजा चोरी है या तू है कटारी चीर गई दिल बन के आरी रूप की घगरी जल के प्यारी तेरी तो अखिया कच्रारी अब आज श्राम को पार्टी की मीटिंग होने वाली है अब क्या करना पड़ेगा अरे कुछ नहीं रहे इंद बात कहने के लिए अहां तो मैं क्राउड लेाओंगा ठीक है इतना नहीं लेडिस भी चाहिए अब पूसिचन पार्टी वालों को उठाने के लिए जिनको उठाने उनकी लिश्ट देदो मैं देख लूँगा भाईया खाना तयार है खाके जाना नहीं भूख नहीं लेगी अरे भूख के क्यों जा रहे हो कुछ तो खाके जाओ क्या शासरी जी नाश्ता के लिए क्या क्या अरे सुमव दो दिन से कहा था गाड़ी खराब ची सर्विसिंग करा आने क्या था है यह कह रहे अपोजीशन वाले यहां क्यों आए थे कुछ नहीं घजनी शाम को काच पाड़े में मीटिंग रखी गई है वहां लबड़ा करने के लिए पचास हाद मी मांगे है पांस ओपे बाद तो यह पांस यार अडवांस लिया हूं टैक रेडी है तुम्हें रुख जाओ अंदर मताना क्यों हां तुम्हें एक बार मेरे घर में कदम रखोगे तो सब से चप्कर है कहूंगा तो क्या है रहा यहां तुमें घजनी ने बुराने के लिए कहा है तू मुझे इतना बता तुझहिए काला अंगुर क्यूं कहते हैं बताता हूं स पाणी करो तो अंगुर निकला क्या अंगुर से पैद़ा हूए तो पहले ही आ गए क्या एक महीन पहले नहीं दो के नाम को मिला कर शौर्कट में सूमो रख दिया समझी ना वो कोई और नहीं बल्कि हमारी ही बस्ति कि महने पना मुख जावाजो की जावाज सरोजा आपके सामने मज़ पर दो हम कहने के लिए आ रही है से प्रतों को मर्दों को सभी को मेरा नमसकार कंदे पर रखेंगे तो ।ावल कमर में बांदेंगे तो धोती अंदर बानेंगे तो लंगोड ये सब तो पुरानी बाते हैं तुमें कुछ समझ में आता है की नहीं ए रामलाल तुम समझते हो की नहीं तुम मंडल की अध्यक्ष नहीं हो तुम चक्की बीसने वाले हो ए तु ऐसे क्या देख रहा है अगर तुम में से कोई सच में मर्द है तो मेरे सामने आए अगर तुमने मा का दूद पिया है तो और सच में मर्द हो तो एक बार मेरे सामने आकर दिखाओ तब तुमारी हिम्मत की दाद दूंगी तुम अध्यक्ष हो तो तुमारी जिन्दगी की कीमत है हमाम लोगों की जिन्दगे की कोई कीमत नहीं है क्या अगर तेरे की कौन है रे अपनी पॉकिट से रॉकिट निकाल के मुझे पर किसने मारा एई जिसने भी यह हरकत की है मेरे सामने आजाओ तुम्हारे मुपर यह मूचे नहीं है घोडे के बाल है वैसे बाल तो मेरे पैरों पर भी है अगर किसी ने भी मुझे पंगा लिया आना तो मैं मार मार कर उसकी हाला खराब कर दूँगी यह MLA रामलाल बहुत ही कमीन आदनी है आदी रात को कौन-कौन से जगा जाता है मुझे सब पता है आपको पता है क्या? कार्यकर्त का रामलाल यादव तुम रोज फूल बोटल पीते हो मुझे पता नहीं है क्या? अब दीदी को कोई चुपने करा सकता है तुम्हारी सारी हटोशन के वारे में मैं बहुत अच्छी तरीके से जानती हूँ इए ये पत्फर किस ने मारा? अरे त्यू मुझे पत्फर मार रहे हो? अरे दुखो तुम्हारी इपलनी हिमत के तुम मुझे पत्फर मार रहे हो एँ देखो देख रूगा याद रखना आए बार ऑण किसी को भी नहीं चोड़ूगी क्यों पापी, वह क्या करी हो, अरे भाव, अरे भाव, अरे भाव, क्या चाहिए, सेमकाड है क्या, ओ, आपको एक नया स्किम बताती हूं, चीप एन बेस्ट, एक कॉल करूँगा तो, नाइंटी नाइन पैसे, दो कॉल करूँगा तो, वन नाइंटी एट, एक हाथ लगाया तो, तो अनों हाथ लगाया तो, ठीक नहीं होगा, भाई, चलो चलते हैं, फिर कभी बताऊंगा, काचल, कॉलिग जाकर पढ़ाई करने का छ साल भर का पैसा देता, उसे मही तरह गेस्ट कहते हैं, मतलब प्रिपेड कार की तरह, यह पता, लड़किया पार्टी को पसंद आई की नहीं, बहुत ज्यादा पसंद आई है, एक हफते से बोट में ही है न, इस उम्र में भी बुद्धा बहुत जवान है, सब वीडियो नि मेरी बात सुनो, जो मान गई है, उसे काम पे लगाते न, हो ना है, तो बेज दिया है काते न, माना करने वाली लड़की को, क्यूं, तुम जाना नहीं चाहती का, पसंद नहीं है का, का बात है, छोड़ दूंगा तो सब को बता दोगी न, नमस्ते गजनी, उसके पास क्यों जाना है भाई, जरूरी काम है गजनी, सिर्फ अकेला मैं नहीं, काली अबाबू, साकीना का शंकर, पठानवाडी का खान, सब ही मिलकर जा रहे हैं, प्यारी के पीछे, अलफांसो, वरोन, गड़ीयल मुनना, और वीसको वारें भाई, ए बिहारी, मेरा रास्ता ठीक नहीं है, रास्ता के बीच तो तुम आ रहे हो, तुम गाजे का बिजनेस कर लो, इस मंगलिंग, अलसर, मडर, तुमें जो पसंद है वो कर लो, इन बिजनेस में, मैं तुम्हारे रास्ते में कभी नहीं आउंगा, लेकिन लड़कियों का मतलगाना, तेरे अकेले को नहीं है, पुलिट का सपोर्ट, अरे हमको भी है, अरे क्या तू समझ रहा, मैं बड़ा नहीं हूँ, मेरे बास पॉलिटिकल पहुच नहीं है, ए धर्मात्मा, जैकाला के जैर्राम को मेरे एरिया में खतम किया, हम कुछ बोले का, वे आरे, वो अ आए तू अजया, आए तू, आए से जबान लगाता है, क्या समत्ता है, तरी एहमत, है, ए फिर दोबान लडाइतों, जबान कि इतनूँगा, भाई वह आपकी वेसेदी कर रहे है, ए ग्रांड रोट पे जाके गिरेगा, खतम करेंगा, ए अरे खतम करेंगा, हम खतम करेंग इस नाम गजनी करा आईटेंड कटोरी में धिस्पी मिला तो ठीक रहेगा हाँ सुन गाय करेगा तो वह मूत होता है और कुट अखरेगा तो डीस्पी होता है रेडी है गजनी तेरा आइटम रेडी है मैं जाकर लेका रहता हूं ले आउ मांजा कैसे पकड़ते हो देखो आनात रिछा लग रहा है गोड़ा खाली है बैठाना गजनी बिहारी के आत्पी आ रहे हैं देखो गजनी बिहारी बाई ने तुम्हें बोला किसली है तुम बड़े जाबाज हो ना हमारे ग्रूप में शामिल करने के लिए रड़कियों का मैटर पसंद नहीं है तो धेरा फेरी तो कर सकते हो ना गजनी महराश्च में एक किलो पावडर एक लाग रुपे में विकता है वही पावडर बंगलादेश को सप्लाई किया तो एक करोड रुपे मिलेगा धर्मात्मा तुमसे बहुत बड़े बड़े काम करवा के चिल्ला तुम्हें देता है पुरा पुरा फाइदा हो उठा ल लगान, मारणा कर रच क्यांए कर दयश किल्ग Estamos है ako माता है कर बड़े क। कर पावढर कर दा है कर ले वरले बा, तर oldest स्क्ष्ल्डे ड कर तुम मे् था आया राव Almost 509 कर दosium हुए कर दोसम हो yह वे पुळसे कि और खर व creo कि खुछ हुए सकति हुए कि खुछे हुए कि खुछे Cooking कि खुछा तोज क्पीजर खाइ droite क्पीजर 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 ऑग पांच लोग चाकू बंदूग शिशै के पोटल खतरनाक हतियार तूफान इंबम मारने के लिए इस्तेमाल करते हैं लेकिन मैं महमूली चीजों से माच डालता हूं अगर सरा भी हिला तो खून बाहरा जाएगा और साथ में जान भी जिंदा रहना है तो अपने बाप बिहारी से कह दे कि भाई मेरी जान है अब निकल पानी कहा ले जारी है चैक गाउ से मेरी महमान है उनके लिए जादा पानी ले जारी है यह खूबसूरा सबाफ हो जाया अ कि पानी कि द्रशानत हो गई हो तो पेस्पढस फेल और कर आडया मैं या हूं तुम के नाने से अच्छा इस तरह गूम के ना उना अरे यार इसका बैक इतना सूपर है तो वापरे क्यों सुमो तुम अचानक चुप की होगे बात करो ना वाज नहीं निकल रही है यार अरे क्या लग रही है यार बचा बचा बैट कर दो हुआ है अब जीड़ कई अब अब ऐसकि पहरे पर बाल भाल है तो ब्यार स्थ्टरॉंग बोडी वालिये अवर dip इसके मूँंग पर क्मुच्छे भी अइसविए अथा सिनेमा का फाइट मासटर है आइँ मुस्टर आappyा है और क्या है मर्द नहा रहा था तो उसे चुप चुप के देख रहे थे और इतने दिन से तो यहां हम औरते नहा रहे थी तो तुम कितने बुरी नजर से देख रहे होगी अदर एक पागन नल को घुमाते जा रहा था बिल्कुल लोस फैलो की तरहा पानी केसे आएगा उसे पता ही नहीं चल रहा था अच्छा मेरा मज़ा कोड़ा रहे हैं ही इस कमीं, ही इस कमीं हलो है मुझे क्या पता था दबाने से पानी आएगा अब मैं गुमा रहा था तो आथ मैं तो मैं करो छूड़ भई ए खाने के लिए आए इसलिए पूछ रहा हूं मेरे जैसे एक टपोरी खतरना गुंडा प्लेट फार्म पे सोने वाला तस बजे खाना खाके घर जा रहा है और तुम अभी चेकन का ओडर देखकर यहां आराम से बैठी हो जब तक बनेगा और तुम खाकर घर जागी तब तक तो रात के दिगट दो बच जाएंगे तुम लोग आधी रात के खुमोगे अदेश तरकी कैसे करेगा देखो सुनो तुरा बाप कहां काम करता है पुना में पुना बुलाता वहीं पे काम करते हैं और तेरा बाप आर्टियो ओफिस में इस सेल का बिल भरने के लिए 2000 रुपए चाहिए हफते में एक बार ऐसे होटल में खाने के लिए 3000 रुपए तेरे बाप का खर्चा तेरी मा का खर्चा कुल मिला कर कितना हुआ जरूर तेरा बाप रिश्वत लेता होगा सुनो देश को तुम लोग बरबाद कर रहे हो और कहते हो कि गुंडो और बदमाशों ने देश को बरबाद कर दिया है और यह सब क्या है जीन्स, पैंट और टीशर्ट के बीच में गैप रखके पूरी दुनिया को दिखाते हो तुम लोग क्या यार पूरी इजट ही निकाल दी इजट तो निकाली लेकिन सच बोलके गया जास्तरी, पूरा पैसा आ गया न बहुत शुक्रिया भाई ऐसे ही काम देते रहे है अटेक के लिए भी आऊंगा सुना तुमने, बाबा अटेक के लिए तयार है घर में दो जवान लड़किया है पैसे मिलेंगे तभी तो उनकी शादी होगी न जास्तरी, तरी पत्नी गहां क्यों चली गई? मेरा पीना रोना देकर संबले बिना चली गई जो भी काम के काबिल नहीं होते हैं उनमें से मैं एक हूँ स्कूल के जमाने में यही शराब पीकर, सिग्रेट पीकर बड़ों से मार खाकर आखिर में पत्नी भी जगड़ा करके गहां चली गई है अब मुझे उसे हर मैं ले खचा भेजना पता है हलो बोलिये भाई गजनी एक फोन आया, जरा देख लेना तो मैं देख लूँगा भाई नाइट होटल वाली लड़की यहां के साथ कौन चाहिए? पुलिस टेशन में उस लड़के ने मेरी बेटी का नाम ले लिया है यह बात अगर लोगों को पता चली तो हमारे गर की ज़त चली जाएगी हे चल रहे उतर माई बुला रहा है क्या समयता है खुद को? हे जिससे प्यार किया उसी को धोका दिया कैसा मर्द है तू? वो लड़की खुद करें साथ है जैसे किसी बुदूर से संबन ना होने पर भी उसे अंकल कहना तमीज है उसी तरह किसी लड़की को बदनामी से बच्चाना भी एक तरह की तरह की तमीज है समझा? पहुचा देता सबको सुनो, पुली स्टेशन जाकर पुरानी एफाई अरद करवाओ और उसकी जगह नहीं लिखवाओ अब देख क्या रहा हो, जाओ यहां से सुनो बाहर जाकर इन सब बातों के लिए लफ़डा करोगे कातिरदारी की जरुगत है तो पहले से बता दे ऐसा कुछ नहीं करेंगा भाई आज की बाद ऐसा कुछ भी नहीं होगा भाई जाए सर, आपकी बेटी से अलग से कुछ बात करनी है घवराईए मत देखो, सोशल होने के नाम पर ये घूमना फिरना बंद करो शास्त्री, आज तो एक तम कमाल हो गया गजनी ने आज हिला के दख दिया ममता जलक रही है कहा आसू टबक रहे है कहा बॉस, बॉस, अगर तुम समंदर के किनारे किसी लड़की के साथ गाना गाओगे तो सिनेमा के किसी हिरो से कम नहीं लगाओगे एई मामो, ये डेटिंग क्या होती है चटिंग फ्रेटिंग क्टिंग पता है डेटिंग क्या है किसको पता एक लड़का और लड़की बाइक पे कसका चिपक का जूबीच तक जाकर सम्मुदर में मिलकर नहाकर एक ही रूम में ड्रेस चेंज करके कुछ भी करें बिना लोट आए उसको डेटिंग कहते ये रेफ से भी ज़्यादा निसेंस है क्या तू पहले डेटिंग पे गया है बताना संभाल के ये क्या कर रहे है वो बाबा ने दो हजार रुपे मांगे थे इसलिए कंगन दे रही थी क्यों मांगते तो मैं नहीं देता पैसा नहीं है भाई इतनी बार तुमसे मांगूं बस करो बाबा ए शास्तरी से बोलके बाबा को पैसे दिलवाए ठीक कि अरे जा रहा है मोटू तुझे दूसरा काम नहीं है क्या जाना है तो चलिए या मेने जा रहा है सुनिए मुझे गजनी से मिल ला है कौन एक दो तीन चार पांच्छे वो गजनी क्या हाँ ऐसे मजाग किया वही घर है अरे अपने मर्जिए होटे लोज नर्की तो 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 तुमसे मिलने आई हूं एक छोटी सी प्रॉब्लम है क्या प्रॉब्लम है सा मेरी बास सुनो इंसाफ से बेचेंगे तो दो तिन कार्ट से जादा नहीं पिक सकते वही वियाएपी नंबर है करके बेचेंगे तो तुरंद खरिज लेंगे वैसे नंबर के लिए 10,000 पे करते ह वोगल के सॉरी सॉरी कह देंगे फिर दूसरा नंबर वो ले लेंगे कुछ होगा तो नहीं डबल जरो डबल जरो वन है ना वो तो अपना फैमिली नंबर है जरूर खरे दूंगा अब क्या हो गया उन्होंने वही नंबर चाहिए कर केस कोर्ट में डाल दिया है ऑफिस वाल रिदा नहीं है इवडिक काटे हैं ब्लेट से मारते है आइसी लेकर मुपर फिक देते हैं इसे केश वापस ले आ फंचार само बस वो लड़की हिरन की तरह क्यों दोड़ते हुए आ रही है क्यों आ रहे पता नहीं चल रहा है क्या है हमने गुंडों से धंकाय है कहकर उन्होंने पुलिस में कंप्लेन कर दी पुलिस मुझे ढून रही है प्लीज मेरे लिए कुछ कीजिए ना ए क्या किया तुम लोगों क्यों कैला प्रोब्ल भॉक्ष देरहал लिए मेरा घर का नमबर एक है, रोड नमबर भी एक है, मुझे एक ही बाप है, एक ही मा है, एक ही भाई है, एक ही मामा है, एक ही बहन है, एक ही जीजा है, एक ही दीधी है, एक ही बेटा है, इतना ही नहीं, मेरी पत्नी भी एक ही है, मैं अपनी पत्नी को एक ही बार क्या करते हो, खुदी कड़की में हूँ एए चिजी चिंदा मत करो एए इसको पैसे दे ये कड़वाले को दे देगी सुनो आज के बाद इस लड़की से तुमारा कोई संब्द नहीं केस वापस लेने के लिए साइन करो एए साइन कर दी साइन कर दिया ना एए ये 00001 नंबर को शेर की सभी आटो और टेक्शियों पर इमर्जेंसी सर्विस नंबर के रूप में लिखवा दो इस मोटे को नंबर मत देना बोर लग रहा है उस नॉट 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 पर फोन लगा हलो हलो आपके पास पॉलिस फोर्स है क्या एक छोटा सा प्राब्लम है आकर चले जाए रॉंग नंबर फाइर सर्विस है क्या पेट में से धुआ उठ रहा है पुझा कर चले जाना नहीं है यार हाँ तो एंबुलेंस सर्विस है क्या सर में आटैक आया है आओ पिकप करके था था नहीं है बाई तुम अकिले दौह मोटे साले तुम अरे मैं तो एका परची थू मोटे वाता कला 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 का हार हे हम कहां बैठेंगे दिधर के गजनी कि तो मॉडर दो मैं बात करके आती हूं हलो आप यहां कैसे होटल में क्यों आते हैं काने के लिए ओ तुम यहां क्यों आई हो मेरे पास 0006 का एक VIP नंबर है तुम्हारा नाम गजनी है और काम भी अच्छा है दोनों मिले तो अच्छा होगा एक घूसा मारूँगा तो बात करना भूल जाओगी और लेडी मेरा पैसा वापस नहीं मिला है वो गिफ्ट मिला समझा था मैंने अगर तुम हमेशा तुम होटते हो तुम्हारा घर है तुम भी हम तो अनाथ है तुम भी अनाथ हो गया मुझे डर रहा भाई तुक्यों जोड़े विए तुझे पशय कोई कुछ नहीं कर सकता गलजी देख गुल्व एम से टेवल पढ़ कॉननी की शट रहती है है वा आप नाम क्यों आपने दोस्तों को बता किया तो तुम गाली शॉट करो तुम सीधे जाकर लेफ्ट वाले को मारना तुम राइट वाले पर अटेक करना गोविंद को मैं संभाल लूगा ठीक है सुनिए ना मेरे सेलफोन में कैमरा यह सब कुछ में छूट कर सकते हैं यह तो अटेक करो कि अब दो हजार तीन सो अब आपने एरिया में पुलिस वाली गाड़ी रुखा के रिश्वत ले रहा है भाई लेने तुँ हमें का फर्क परता है क्या ऐसी बात करते हूं आप भी इस कैमरा में उस शीन को शूट करके कमिश्णर को दिया समझो आपने अपना नाम फेमस हो ज सब्सक्राइब करता है ऐसे हर लगा घूस लेते रहेंगे तो कल इंडिया का क्या होगा हम लोग उसे चुटा घूस लेते वह देखते रहेंगे तेरे हाथ पैर तोड़ दिये ना तो किसी काम का नहीं रहेगा अरे सबूत मिलने के बाद वो मेरे क्या कर सकते है बड़ा तो क्या तेरा नाम तो ही है ना एए देखो घूस लेने वाले इतने जोर से चिलाया नहीं करते है जोरी पक्रेश जाने के बाद गुस्सा करना ठीक नहीं होता तुमने किस किस से कितना घूस लिया इस वीडियो में रेकॉर्ड हुआ कल सब के सामने रिलीज करूंगा तुम इदमें तुम अपना मुवं बंद करके रखो उससे क्य Łँ चुल करें कोई पैर आरा है तो लाइसेंस भी का निया पुछते हो वैसे मुझे तुमने गालियां सुनाई। जल्दबाजी में कहा कहकर है। कोई और बुलाता तो हम कभी नहीं आते। नारायन राय की इज़त है इसलिए हम आ गए हैं बुलाने पे। बलिया में उनका राज चलता है। लेकिन इलेक्शन के टाइम पे हम जैसे बिजनेसमैन ही उन्हें पैसा देते हैं। अजे, तुम्हें उस कभी की कहानी पता है ना। पता है, कभी ने जो लड्डू चुराया था। नहीं, कभी ने लोमणी को धोखा दिया हुआ था। लड्डू को चुराने वाला कववा पेड़ के उपर बैटकर लोमणी को भलकाया था। भलकाने के बाद लोमणी चुप रहेगी क्या। प्रतिकार पूरा करने के लिए। गुस्से में कववे को जान से मार था। अजयर आओ को धर्मात्मा ने मार दिया। यह जाकर सबको बता देना। मुझे कुछ नहीं पता। मैं कुछ नहीं जानता। मैं जा रहा हूँ। गजनी को बुलाकर जाने दो। गरदन पे छूरी रखकर इंसाप मांगने वालों में से है। भासकर को बुलाकर देल करने को गहो। मैडम हमारे ओफिस के लिए साथ कार्ट चाहिए। सेवन कार्ज ग्रुप कार्ट लीजिए। आप आपस में फ्री में बात कर सकते हैं और इसका रेंड भी कम है। मैडम हमारे अमडी से बात करेंगे तो वो तुरंत ले लेंगे। कहा है। वो देखिए कार में। हां मैं अभी आती हूँ हां। अरे तेरी फ्रेंड बिहारी के आदमी के पाँ जा रही है। अरे यह आठी अर्फिप जोड़ो चोड़ो मुझे अब काचल को बिहारी की आदमी उठा करें। चलो यहां से बिहारी की आदमियों के फोटने से पहले दाए लड़कियों को बचा नहीं तो लड़की की जिन्दगी परबाद होजाएगी। गजनी चल अब बसक्त कर दो लड़की को लाए है वो लड़की उस बोर्ट के पास है क्या देख ठीगर कर रहा हूं भाना चाहिए तुमको तेरे आदमी मेरी पहचान की लड़की को ले गये उसे कुछ नहीं हो ना चाहिए हम नायक नहीं हुँ रहे, हल नायक हूँ, यहाँ एक भी पर रखा तो जिन्दा नहीं वचेगा उसे कुछ हुआ न भलवे, तो तेरी जान ले लूँगा ओ बहारी, क्या हुआ तेरा आदमी गजनी, मेरे अड़े प्यारा है, उसे यहाँ आने को मत कहो, उसको रोक दो, अगर वहाँ आया तो, हम उसको खतम कर डालूँगा, समझेव भाई, वो मुंबई से लड़कियों को ले जा रहा है, देखकर वे आखे बंद गल लूँ गजनी, गजनी, एक लड़की के खादिर, तुम क्यों इतना रिस्क ले रहे हो, भाई, वो लड़की मेरी पहचान किये, मैं जरूर जाओगा, जानो दो भाई, उसका मेने को मरने दो, बिहारी उसे माल डालेगा, रणिंग टाइम में ऐसा कर रहा है वो गजनी, वो बिहार इस सारे गैंग को खतम कर देगा, सब कुछ गैंग वार में बदल जाएगा, उसकी बज़े से नाम खराब होगा, नहीं भाईया, उसे ज्यादा समझ में आ रहा है, उसे मरना ही होगा, अरे बद्री, मेरा नाम सुनते ही सारी मुंबई हिल जाती है रे, आपने एक भी आदम को असल्ट किया तो, लोग हमसे डरना भूल जाएंगे, बिहारी, कशनी के आने के थोड़ी देर बाद मैं भी पहुंच जाओंगा, वहाँ कोई भी खून खराबा नहीं होना चाहिए, आप आप, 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 दरमात्मा का फोन आया था, इसल फिए चुचा मुझे, आप, ऐओसराब अप, वहाँ तो, आप, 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 मुझे हमसें, भात ही देर समय के dat दो, आप, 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 पाँ, बात द लुचे, ओ, वहाँ कर दो habrak, गजी को बोट अ को छोड़ दो बा देखो ताप तुम हमरे ही पीछे पढ़े गाते हो पहले उस लड़की को इधर बेज दो वो गजनी की पहचान वाली है यह सरे हम किसी के साथ भी पूरे शहर में घूमती रहती है तो क्या इसके कहने पे छोड़ देंगे हम उस लड़की के लिए एक शब्द भी गलत बोला त इतना गुस्सा ठीक नहीं है सगी बहाने कहो या तो कहो कि पत्नी है तो फिर छोड़ दूंगा इसके अलावा कोई भी रिस्ता नहीं चलेगा किसी के कहने पे भी नहीं छोड़ूंगा रे उठा आरे लड़की को ए गजनी रुको ये बरी बीवी है रात बहुत हो गई यहां वाँ घुमना मत यहीं तेरा घर न जाओ ए चैन देती जाओ पांच तोले सोने की है दो जाओ क्यों गजनी इतना टेंशन कुरिया तुने अपनी पहचान की लड़की मुसीबत में होगी तो हम चुप बैठेंगे क्या बेचार यह अच्छी लड़की है दो चार वार खाना भी खलाया है इसलिए अब चल्द अब चल्ड़ हुनकिते माठी कचिया मांवे ص beleza दिन्टारे क्चिया माठी कचिया हाँ उचिया मीकचिया दिन्टे टेदेуемर bahा दिन्टारे किकचिया माठी तिन्टारे क्चिया मांवे प्ल 보이' हें अंजना अंचना व्यार से अंजना लड़का है कैसा ये क्या मैं करू बेगाना इश्क से बेगाना कैसे मैं इससे प्यार करू I love you बोलेना पैशार को ये समझे ना बनता है ये तो हीरो इश्क में पर है जीरो क्या है ये जो बारी जारेना बल्मा अडारी है ये पुद्धू बड़ा दिल पे है इसके तारा पड़ा है हकंडे हकंडे प्यार के हकंडे मुझे ना आज माना ये हकंडे बाहों के बाहों के गोरी इन बाहों के डालो न ऐसे मुझे पे फंदे कर दो दोड़ाई दोड़ाई जाने ना अदर ये मेरी आने से पास ये घबराए लूटे ना त्यार की ये मस्ती अगरे है ये तो भाव खाए रोको रोको ना मुझे को रोको ए सोचो सोचो क्या होगा सोचो मस्ती का है ये समा मैं हसी तू है चवा दे दो चुमा चुमा दे दो ना बल्मा अनारी है ये बुद्धू बड़ा दिल पे है इस सुके ताला पड़ा जो पे है पाए दे घो इस सुके था जो खाए जड़ा ये वे ताला ए जो एड़ा पड़पा नहीं और तू मुझे को उसका रस तू चकले जरा अब जा नहीं दूर तू मुझे से पाहों में तू भर ले जरा जाओ ना जाओ ना पीछा मेरा चोड़ो ना जोड़ो ना रिष्टा मुझे से जोड़ो ना देखे तो दिल देखो करके तो प्यार देखो आती है जवानी बसक बार लटीना डान है ये समझे नहीं दूबी है इश्क में ये माने नहीं है अंजन अंजना प्यार से अंजना दर्खा है कैसा ये क्या मैं करूँ क्या है सुबाज भाई कैसे हो अब क्या होगा ये तो बहुत क्या होगा ये तो बहुत क्या रखता है तुम को उसने इतना मारा फिर भी तुम चुप खाले हो उसने मुझे मारा नहीं है ये तो ट्रेटमेंट है कैसी दवा है उसने यार तीन दिनों से खाना को ज्यादा खाल लिया था तो इसी डिटी हो के थी उस पहलवान को बताया तो उसने पीट-पीट का सारा दर्ट ठीक कर तुम जार मुझकर सबसे मार खा रहे हो क्या मेरे पर्मीशन की मिना कोई मुझे आत लगा सकता है क्या यार फालतू की बात कर रहे हो सच नहीं तो क्या जूट बोल रहा हूं अब समझ लो कि तुम्हारा किसी ने गर्दन पकड़ लिया तुम सीधे जाकर किसी सीर्फीरे से पंगा लेलो गर्दन को मार मार कर भजिया बनातेंगा सब्सक्राइब तुम्हारे पेट में दर्द आया है समझो डैरेक्ट जाकर किसी से लफटा लेलो वो लोग तुम्हें नीचे सुला का पेट के उपर फटा फट नाचेंगे कैस बाहा निकलके माइन फ्रेश हो लेकिन उत्तर प्रदेश मत जाना भाई वहाँ गय तो बम निकाला मुझ में डाल देते हैं लेकिन इस विश्ण में मुंबई को लोग बड़े लख्य है या कितना भी मारो छोटे बड़े पे कभी भी हाथ नी उठाते इस विश्ण में मुंबई को माना पड़ेगा आता शास्त्री इसकी बातों में सच्चाई है क्या गजनी ये के कॉलेज में छोटे को उच प्रॉब्लम है जा कर देखो जल्दी ए गोपी रगू चलो कि जल्दियाओ कॉलेज में लफड़ा हो गया है भाई ना भी फॉन किया था ए सुरेज चलो चलो आटो हमारे पीछे आओ क्या हो जाएगा ठीके जल्दबाज मत करो क्या हुआ क्या बात है बड़ी बेरहिमी से प्रफेसर पर हाथ उठाए था इसने क्या कॉलेज में आके तुम लोग इधर दंगा फसाट करते हो शांत रहिए मैं बात करता हूं कि चक्कु चल्दी से इंसे माफी मांग लो बाद में मैं संभालोंगा है बहिया ने बचाने के लिए भेजा या माफी मंगवाने के लिए चक्कु यह सीरियस मेटर अभी इंसे माफी मांग लो बाद में मैं संभालोंगा कान नहीं तो पारी पड़ेगा नहीं मांगो नहीं मैंडम पर हर्ट होता है हाथ पर तो भालूगा तेरे कुछ से कमीने साले मौन साले को है उठा के लिए चलो इसको अंदर सुनिए आप लोगों में से कोई चालो पॉलिस टेशन चलिए आए चलो जल्दी जलो कि या यार यह तो हमें बोटू बनागा उसे लेकर सेले गए उसे खत्म कर देना चाहिए छोटे को बजा कर लेकर आ कहा तो फीट के लाता है कमीना कहीं का उसे आने दो बात करते हैं जगू अंदर जाओ हमारे पास काम करने वाला कुट्ता हमें काटने दोड़ता है उसे चोड़ देंगे क्या भाई भाई स्वारी भाई बुरा मत मानना मैंने जगू पर हाथ उठाया दूसरा कोई रास्ता ही नहीं था भाई स्टूडेंट होता तो मैनेज कर लेता पर टीचर का मामला था अब दिन तक बाहर नहीं आ पाता उसे स्वारी बोलने के लिए का लेकिन उसने माना ही नहीं जग्गू को बचाने के लिए उस पर हाथ उठाना पड़ा भाई तुमने बिल्कुल सही किया घजली अब अपने वकील से कहके एक बेल तैयर कर वालो मैं पकड़ूंगा तब ही च्छा हम करने वाले को अंदर आने के लावा किचन में जाने दे रहे हो काम वाले को घर के अंदर आने देंगे तभी घर साफ होगा मेरे सत्रा साल की सर्विस में मेरे पीछे भी मुझे कोई जी जाने बुलाता है ये मेरे सामने बुला रहा है ये मेरी आंटी का लड़का है या इसने मेरी बहन से शादी की है मेरी बहन को वो देदी कहकर पुकारता है तो भाई ने गारी दोने के लिए रखा तुम नहीं तो कहा था कि पेट की भूग आँखों में देखती और खाने खिलाए था हाँ उस दिन तुम भोला बनकर अच्छे बची की तरह आया थे लेकिन आज ठीक है डाटो तुमनी डाटो की तो कौन डाटे का दीदी है नहीं अधिए बाई शास्ति ने नास्ते का पैसा नहीं दिया यहां क्यों आई हो मुझे हमेशा की याद आती है आई ठीक मुझे आपसे प्यार हो रहा है क्या एच्छोड़ों तु जाकर देख नास्ता तयार है तो लेकर रहा है तो यह बाई मेरी बिल्कुल सच है मुझे आपस अधिए रहते हैं कुल में लाकर 20 लोग हैं एक ही संदास यूज करते हैं तुम यहां रह सकोगी अकल से काम करो मेरी हीरोगरी देखकर तुम भेकाल में पागलपन कर रही हो जाओ यहां से जाओ उसन क्या सोच का तुमने मेरे गले में चेन डाली उसे में मंगल सुते समझ नहीं ही सुनकी से जुख में होता पानी पीन के झाली में खाना खाना या अपने मनद पसं साथी के साथ मितटी के प्लेट में खाना खाना और चौट इसी चादर में सौना जन्नत की खूशि लिख के सूंदा किटनइप किया और चैन डालकर मैं वापस लिया है बस हम सब बहुत बदमाश लोग हैं हमारी जोड़ी निजमेगी खराब हो तुम कैसे बिता सकते हो कि तुमने किसी का रेप किया है एक दो को मारा है क्या नहीं तुम बुरे हो यह कैसे कह सकते हो तुम तो मुझे बहुत बोल दो मैं चली जाओंगी मैं जीन्स वाली लड़कियों पर भरोसा नहीं करता अच्छा फिर जीन्स पहने वाली इस लड़की को क्यों बचाया मुझ पर भरोसा नहीं है तो बोल दो मैं डॉक्टर से वर्जिन डेस करा लूंगी और सेटिफिकर लाके मैं तुमें दिखा इतने लोग होने के बावजुद तुमने हिम्मत से पीच में आकर अकेले खड़े के में लड़ाई की मेरे गले में चेन डाल कर मुझे तुम वहां से ले गए यह कोई मामूली बात है क्या उसी में ही अभीमान दोस्ती सच्चाई हिम्मत सब को शामिल है जब तुमने मुझ आज मुझे डिसमिस करने वाले हैं आप क्या बात कर रहे हों शाम को चार बजे मेरी कुर्सी छेंजाने की न्यूज आएगी, रात को आट बज़े तक फिर से मुझे वो कुर्सी चाहिए, उसके लिए तेरी जरूत है, मैं समझा नहीं, टीवी में न्यूज आते ही, शहर में दंगा फजाद होना चाहिए, पत्राव होना चाहिए, शौप बंद होनी खबर मिली है, सारे एरिया में शौप बंद करवाना है, वीडी स्टेशन मार्केट एरिया में टैक्सी जलाना होगा, महालक्षमी के दोवी घाड एरिया में दो बस को जलाना होगा, चर्च गेट से लेकर बोरी वली तक सलकों पर पत्थरों से वार करना होगा उसके लिए आदमी तयार कर दूँगा जरूरी बात, पार्टी आफिस के सामने पांच लोगों को आत्मदाह करना पड़े है, जितना भी पैसा लेंगे वो हम दे देंगे आत्मदाह? आत्मदाह मतलब? इसका मतलब क्या होता है? आत्मदाह का मतलब जल कर राख हो जाना समझते हो क्या? ऐसा? मैं आत्मदाह का नाटक करने के लिए कह रहा हूँ तो ऐसा भोलिये ने भाई शरीर पे घास लेट डाल कर जलने के लिए नाटक करने के समय पोलिस आकर आरेस्ट करके ले जाएगी बस ये सब कुछ एक नाटक है ओके भाई, इंतिजाम हो जाएगा मैं सोचा सचमे करना पड़ेगा इसलिए थोड़ा पैसा ज्यादा लगेगा भाई क्योंकि पुलिसर रिस्क करेगी, दो दिन की रिमाइन का रिस्क भी है न कोई बात नहीं घजनी, हर एक को पंद्रा पंद्रा हजार रुपए दे देंगे तो ठीक है भाई, चलता हूँ क्या भाई, ऐसा क्यों क्या के नाटक करना है गल्ती किया, घजनी को आत्मा दाह के लिए आदमी मागना गलत है इसके लावा दूसरे सेरेंज करना मुश्किल है ए भासकर, भाई, तुम आत्मा दाह के लिए आदमी ला सकते हो क्या शाम तक बोलेंगे तुम मुश्किल है भाई, आ, देखा न, इसलिए मैंने प्लैन बदल दिया वो कैसे? ए भासकर, भाई, उन लोगों के घासलेट कैन में पैट्रॉल मिला दो, वो डाल कर नाटक करने के समय किसी को बिना पता चले उन लोगों को चला दो गजनी की नजर में ये एक एक्सिडेंट होगा और क्या, मरने वाले के घर वाले खून के आसूर होएंगे उसके बाद पैसा दे देंगे, तो वो सब हमेशा के लिए चोप हो जाएंगे क्योंकि वो सब बिन माबाप के लावारिस से हैं इतना रिस्क लेकर उस MP की हम हेल्प क्यों करें अरे बद्री, अपने MP के हाथों में ही है रियल स्टेट रजिस्टर जैसे सारे डिपार्टमेंट उसके पास है आज के दिन उसे निकाल दिया तो उसके बाद CM भवानी सिंग को जरूर बनाएंगे और वो अपना दुश्मन है वो हमें कमाने भी नहीं देगा कमाया हुआ पैसा बचाने भी नहीं देगा उसके बाद तेरे सारे बाल निकालके हम सभी को भीग मांगते हुए मंडी के पास बैठना पड़ेगा मैंने जैसा सोचा है वैसा होना चाहिए तुम सब के लिए काम है हाँ अभी बताता हूँ अच्छा वसंद के जुड़ों बच्चे है ना आने में टाइम लाएगा इसका नाम भी लिख लो भाई की कॉलेज फीस के लिए पैसे चाहिए ना इसका नाम भी लिख लो एसे क्या देख रहा है कुछ नहीं गजनी पंद्राजार एक साथ मिल रहे हैं गाव में मा को पैसे भेज़ूगा तो खुशी होगी लेटर में लिखा था तकलीप में हो ठीक है ठीक है शास्त्री इसका नाम भी लिख लो गजनी वो पाच्वान नंबर मैं बनूगा गजनी शास्त्री चाहिए तो ऐसे ही ले लो ना तुम इतनी तकलीप क्यों उठाते हो ऐसा लूँगा तो वापस करना पड़ेगा अच्छा मौका है बड़ा माउंट है ना मैं पत्नी को भेजूँगा वो बहुत खुश हो जाएगी उसका मन बदल जाएगा और चली आएगी ऐसी मेरी आशा है तो जाओ और हिला कर रख दो मैदान में उतरे बिना जीत हासल नहीं होती है एए क्या है यह है क्या समझ के रखा है मुझे दूगा एक हाथ दिदी देखो नहीं यह पागल हो गई है जब देखो तबा जाती है परिशान करके रख यह सने मुझे कहता हूं जाती नहीं है जैने तो सोचा कि तुम दोनों के बीच में सिर्फ दोस्ती है पर तुम तो दोस्ती से कुछ ज्यादा ही आगे निकल गई चल जाए हां से बड़ी बेशरम लड़की है बेशरम कहींगी अभी पैर से चपल निकाल के मारती हूँ चल जाए हां से इतनी बड़ी हरकत करते हुए एक पर भी तुने सोचा नहीं अब दुबारा अगर यहां नजर आई तो तेरे हाथ पर तोड़ डालूंगी अपने उद्योग मंत्री बाबु नाई को मंत्री पसे निकाल दिया गया पाटी की सभा में मुख्य मंत्री ने खुलासा किया घवराइए मत आपके मताबिक सारी तायारियां हो चुकी है खया हुआ पत जल्द वापस मिल जाएगा चलो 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 जल्दी चलो साब समाल के कोई पत नहीं आना चाहिए चासरी जरूरी पड़ी तो फोन कर लूँगा समझ गे ना चलो चलो ए मुन्ना तुम अभी तक यहीं हो मेरी पतनी को चेक अप के लिए होस्पिटल ले जाना गजनी होस्पिटल से आते ही तुरन बिजवा दूँगी पर या जल्दी चलो गजनी क्या है तुमसे एक जरूरी बात करनी थी कि जल्दी बताओ इसमें उस लड़की की कोई गलती नहीं गजनी सब गलती हमारी है क्या बात कर रहा है कल क्या हुआ कि रुको रुको क्या तुम सच में गजनी से प्यार करती हो तेरे जैसी लड़कें कलरफूट ड्रेस पहन कर चपकती हैं उसके बाद बिना दिखाय दिय चले जाती हैं गजनी से तुम सच मुझ प्यार करती हो तो सब के सामने गले लगा कर चुम्मा लेना पड़ेगा ऐसा गजनी ने कहा है क्या कर दिया तुम लोगों ने क्या कर दिया है क्या कर दिया है और तुम्हारे जिंदगी म अच्छी लड़की आई तो शादी नहीं करते हो गजनी कल लेना चाहिए तुमको कोई भी लड़की एक लड़की से प्यार कर सकती है गजनी तुमसे जुदा ना हो इसने तेरी गुण्णा गर्दी को पसंद किया उसने दिदी गजनी के दिल में कुछ नहीं होता तो उस दिन भीहारी इसे तने लफड़ा करता था गया तुम्हें बताओ जब तक सोनी की चैन गले में रेगी तब तक कीमत का पता नहीं चलेगा जब हो जाएगी तब पता चलेगा वो मुझे भी पसंद है यार पर कल को अगर मुझे कुछ हो गया तो वो तो रस्ते पर आजाएगी यार गजनी हमने उसे बहुत बेज़त किया अगर उस लड़की ने जहर पीकर अपनी जान दे दी तो तो तुम भी मुसीबत में पढ़ जाओगी जाओ गजनी जाकर उस लड़की से बात करो मैंने उस लड़की को बहुत मारा है नहीं दीदी मुझे पार्टी के आफिस जाना है वो सब कुछ हम देख रहेंगे पहले तुम यहां से जाओ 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 दिल के तुम महमा हो हां मेरी तुम जाओ बोलो तो जानम दिल हम चीर के दिखेलाए काजल ओ काजल कौन हो तुम क्या चाहिए मैं उसका पती हूं काजल बाद में बात करता हूं काजल काजल मुझे माप कर दो काजल कि मानता हूं तुम्हारा अपमान करना गलत था लेकिन मेरी भी क्या गलतिया तुम इनी तो आकर चुमा दिया था न तब भी मेरी गलतिया क्या लड़किया आकर गले से लग जाएगी तो खुशी से पागल हो जाओंगा क्या मैं गुसा आ गया था मुझे इसलिए खीचकर लग लगा दिया लोग चाहे कुछ भी कहते रहें तुम्हारे पास तो दिमाग है न कि यार नहीं करता तो डूंटे हुए तुम्हारे घर आता अंचाने में गलती हो गई सुनो मैं गुनायकार हूं यही न शादी करूंगा तो सिर्फ तुमसे और किसी से ने कपले लेकर च चलो चलते हैं नहीं मैं नहीं आऊंगी क्यों मैंने तुम्हें मारा इसलिए नहीं तुम शर्मेंदा हो मुझे मारा इसलिए प्राइस चेत करने आये हो यह सब मुझे नहीं चाहिए मुझे तुम्हारा सच्चा प्यार चाहिए मुझसे प्यार करते हो इसका सबूच उस वक्त मेरे पास आना तब तक मैं ना तुम्हें देखूंगी और ना तुम से बात करूंगी और तुम भी प्लीज मेरे सामने मत आना वहारी पत्नी बनना और तुम्हारे प्यार के अलावा मुझे कुछ नहीं चाहिए यह तुम क्या करे हो मेरी समझ में नहीं आ रहा है जब कहा मेरे दिल में तुमने यह तुम मुझे बुला रही थी अब कह रहा हो के दिल में हो तो जाने को कह रही हो कि दो महीने के दो साल भी हो जाए ना तब भी तो मेरे दिल में रहोगे कि तो मेरी जान हो काचल चलता हूं कि अ कि दो लुट जान । बनात्री कि एंधि पटहर पिते हैं मलान जाने झा तो आत्रीrot पिते हुप पिते हुप पिते हुप आत नहीं साधव अपे जाने को ऺंडेल मतर हुट है जिए इतने पे मांत्री आतले हाु कुमा West Side बनात धर पात्री मुष्माटर नच वालन कि मांतरी जो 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 कि म के मäं के आटो के आटो के का आटो अग्すन अप Bendis अदे西ा को उख कहा से तैश का मुई शबया को उख ले मुई अगा हुआ है है क्यों हो गया है यह जलकर राख हो गजनी शिवाय है कि पचा उसे होस्पिटर लेकर गए है गजनी पेन ज्यादा हो गया है इसे इंजेक्शन दे दो क्या कि रप्टर कि यह देखो क्या हो गया हम सब को छोड़के चले गया अब अब को पड़ाएगा अब को पड़ाएगा अगया तो क्या हो गया है कि चुप हो जो है तो थे तक तो अई होता कि अटा गजनी भीजा प्रॉट प्रॉट स्पॉट पे तुम भी नहीं थे ना कहां गए थे ठीक है वो सब बोला कर अब क्या करना है वो सोचो किस किस को क्या क्या देना है सब कुछ दे देंगे श्रॉट पिस नहीं धुट वे प्रॉट टॉट जेंगे है वो सब प्रॉट वो प्रॉट वो सबस्क्रावर प्रॉट। हर आदमी को दो दो लाख रुपए दो पांच लोग वही जलकर खुदकुशी कर लेंगे ये का था ना अब देखो तो उनेच सिर्फ 15,000 रुपए देकर जबरस्ति जान समार दिया ये बात अगर भार पता चलेगी तो मेरी कुर्सी हमेशे के लिए चिंजाएगी रात भर में कोई होई कुर्सी वापस चाहिए कहा था मिल गई ना क्या सर आज कल कौन आत्मत्या करने के लिए आता है आज दो लाग नहीं चार लाग देने पर भी कोई मरने के लिए तैयार नहीं है परिवार के लिए करुबानी की ज़रुरत नहीं कि पाइब शॉरी बासकर कुछ दिनों के लिए तुम किसी की नज़त में आए भी न छेपचाओ अगर तुम्हें किसी ने जलाते हुए देख लिया होगा तो किसी ने नहीं देखा भाई आकर देखा होगा तो प्यार प्यार तुम समझती को नहीं मैं तुम्हारा बाप हूँ मेरी इजट का क्या होगा इडियर कि थरा बाते कर रहे हो इस रॉक ऑफ दर डाइड उन्हें से मत कहिए आप जैसे सोच रहे हैं वैसा कुछ भी नहीं है मैं उन्हें अपना पती मान चुकी हूँ लवर ओके फ अगर वो गुंडा नहीं होता न तो आज मेरी लाश किसी समंदर में बह रही होती या तो बरबाद होकर एक जिंदा लाश बन गई होती मुझे सम्मान देने वाला गजनी है देखो बेटी तुम मेरी क्लॉथी बेटी हो सारे विशों में अबल हो सही फैसला नहीं चाहिए इसलिए तुम्हें साइकलोजी पढ़ा रहा हूं साइकलोजी पढ़ाने वाले आप हैं लेकिन साइकलोजी पढ़ने वाली मैं हूं I know better साइकलोजी ओके ओके किसी औरों की बातों पर विश्वास करके मुझे ही आना पड़ा मैं समझ गया बट अच्छा या बुरा मुझ से तो बैदर तुम जानती हो भाईया मेरी खातर दो महीने और समाल लीजिए पैसे ले रहे ना तो संभाल लेंगे कि अरे क्या करूं मेरा तो टाइम ही खराब चल रहा है तुम्हारे सीर पर ये खून के निसान कैसे प्लाइट से नीचे गिर गया भाई प्लाइट में से हां पेशाब जाने के लिए बाथरूम का दर्वाजा खोलना चाहो तो में डोर खुल गया भाई फट करके नीचे गिर गया अरे ओ तो मेरा टाइम अच्छा था कि जूहू बीच पे गिरा कही और गिरता तो क्या हस रोता अरे यार यह तो कह रहा कि प्लाइट यह करा चार पांच गले के उपर से निकल गई अपर तरह आप रहे हैं तुम कहां जा रहे हो तुम जाओ आप कुछ नहीं रहे हैं कि मेरे सटक पर कीछर के से लगा कुछ नहीं भाई मैं ऐसे सटक पर शोया हुआ एक बुल्डूजर आया मेरे ऊपर से चला गया लाइट देश बैने मेरे उपर रहता यह मारी ही जा कर चलता हुं भाई है eh है है कि यह क्या बाई की चया आपर लगा लिए विए क्या रे अरे क्यूं लगाय यह सिसे तेरे कहां में टा मांटर की चेछनी केते हैं अरे भाई लाल लाल दिख रहा देखने से बादा तोड़ी चलते हैं लाल रहेगा तो टमाटर की चत्मी है क्या कि इसलिए आपके घर आकर आपका प्राब्लम साल्व किया इसके लिए मुझे इन्वाइट करने के क्या जरुएत है? मैंने जब तुमको पैसे देकर उस लड़के को धमकाने के लिए का तो तुमने अपना काम किया उसके बाद इस दुनिया में अगर उसको कोई दोका नहीं देगा तो वो तुमारे माबाप है यह तुमने काये मुझे मैं आओंगा तो आपका अपमान होगा सर इज़द इंसानों के पास नहीं दिल में होनी चाहिए तुमारे तो मुझे खुशी होगे क्या गजनी शादी में चलें क्या जाओंगा वहां काचल आएगी लिए उसे एक बार देखना है यार आओ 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 आव दाटेंतह नमस्ते नमस्ते हैं डिन रंक यह मुझे नहीं चाहिए बाइए पैसा ही मेरे भईया की मरने की वजाए है अएसे Sum SC नहीं चाहिये ले देरा भाई चाहता था कि तो पढ़ाई करें ले राक ले हां हां बोलो सिवा हां बोलो ना बोलो ना आ बोलो गुट कि इसने शीवा ने मनने से पहले तेरा और वाजकर का नाम याद किया था किस ने ले जाओ हम भी इसको बचाने की कोशिश कर रहे देखा अली केरोसीन होता तो ठीक था पेट्रोल मिलाने की वज़े से शरीष दादा चल गया अभी पेट्रोल कहा अपने लेकिन ये सब तो केरोसीन डालने से केरोसीन और पेट्रोल मिलाने की वज़े से अभी मरे है पोस्पाटम रिबोट नहीं देखिया आपने क्यों रहे हमने तो सिर्फ केरोसीन भेजा था था ना हाँ बाई शिवा भासकर का आदमी है नहीं तो उस घजनी को मिल गया, तो सच्धा ही का पता चल जएगा हां तो भासकर को खतम कर देंगे तो गजेनी का शक हम पे होगा तो क्या करेंगे आदव joined को नहीं खत्म करेंगे गजनी को खत्म खत्म करने की बाद बाहर पता चल गई तो बड़ी प्राब्लम हो जाएगी बिहारी को फोन करो लेकिन हम क्यों बिहारी को फोन करेंगे बदरी एक बकरे की बली देना हो तो उससे कसाई के बाद मेजना ही पड़ेगा मैं धर्माद माद बात कर रहा हूँ अब बोलो एक जरूरी काम है हम अभी मुंबई में नहीं हूँ बिहार में वो अपने गाओं में कहा बात है फोन पर बताओ तुम्हारा हमारा एक ही दुश्माद उन पांच लोगों को मारने वाले तुम हो कहकर मैं घशनी से कहूंगा वो घशनी से में तुम्हारे मारने के लिए तुम्हारे पास आएगा उसे वहीं फिनिश करना है, मिस्स नहीं होना चाहिए, उसके बाद तुम्हारे धंदे में दखल अंदाजी करूँगा भाई, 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 हॉस्पिटल की डॉक्टर ने बताएगी कि बियोस Alex बासकर बाजू में ही था चान से मार दूँगा भाई बिहारी को बासकर को सब को मार डालूँगा ए गजनी ऐसा नहीं हो सकता बिहारी अपने गाउं में है उसके गाउं में तो क्या उसके घर में जाके मारूँगा एक पैक से दूसरे पैके बीच में जितना समय होता है ना उतना समय काफी है मुझे दस लोगों को मारने के लिए अभी जाके मारता हूँ ए घजनी मैं भी तुम्हारे साथ आउँगा एक तरह से उन पांच लोगों की मौत का जिम्मेदार मैं भी हूँ चलो चलो भरोसा नहीं भरोसा नहीं भरोसा नहीं है मुझे आप इसलिए मेरे रहते हुए आप को जाएंगे मैं ख़तम करूँगा आपका नाम लेकर मैं उसके गवाँ में जाओंगा और एक ही जट्के वो उसका सिर काटकर लियाओँगा अरे चलो जट्री गजनी सभाल के अगा मैं आप कि अगरी तो दिल में कुछ गारबर लग रही यार चोटे जग्गू की नजर कुछ अच्छी नहीं लग रही थी उस दिन की कॉलेज की बाद दिल पे लेके बिहारी को फोन नग कर दिया उसने ये गाँ बिहारी का अपना है अगर उसे आने का पता चल गया तो हम बचेंगे नहीं गजनी किसी को भी असौल करने जाते थे उस समय भाई तुमको घोड़ा देता था ना मर्डर करने जा यह जानकर भी क्यों घोड़ा नहीं दिया ये टेंशन में देना भूल गए होंगे ने बाई दस दिन चे भासकर की लापता होने की ख़बर किसी ने भी ने दी बाई वो सब छोड़ो मुझे तो छोटे जग्गू पे शक हो रहा है बिहारी के गाउं में जाकर तच्चाई का पता लगाना होगा सुमो को को बुला वो बिहारी के गाउं की रा पता करें करें पता कर दो कोई कावरे में कर पाये डेंजाना तो है टॊंक दिन को चाहिए का चाहिए मुझे क्या चाहिए स्टेट यहां कोई अच्छी जगह मिलेगी क्या है यह देखने आया था आए दिखाता हूं यह क्या आपके गाउं में गाये चराने वालों से लेकर घर के नौकर पक्सक्तों मोबाइल दे रखा है गाउं में कोई एंटर हो तो उसके मैसिज मिल जाता है यह क्या बगवास बरी बात कर आपने हम चंकरदा को मानते है वाइट पैरेंगे तो जंटल मैं धोती पैरेंगे तो गाउं वाले तुमारे यां सिंगरा फिमस है तो हमारे यां वडरा भाव फिमस है आप तीरक लगाते है रेमोटो ज्रौत पढ़े तो टकला बना दो ना हमारा सारा माल चीन कर ले गए अपनारी सारी प्रोपर्टी भीचीन कर ले गए वहां पर दॉलर चौर सब लोगों को अच्छा खाजा चूना लगाया तुमने हमें क्यों दोका दिया अरे क्यों रो रोक कर आशू बहा रहे हो मेरे पास तो एक ही काम है आपके गाहँ वाले करोड़ों का विजनेस कर रहे है अपने गाहँ में और तुम फालतू का रोना रो रहा हो अरे चलो हटो मेरे सामने से अगाई चराने वालों से लिए कर घर काम करने वाली तक सब को मुबाइल दिया है वियारी ने गाउं के चारो तरब कोई भी आए दो किलो मिटर पहले इन्फरमेशन मिल जाता है वियारी को ये कोपी तुम्हों और सत्या जाकर ठकले हो जाओ ठीक है वाई क्या बढ़रो अरे चूप रहे है में कि ढत को जिने को बात प्रिंगे अरे है अरे अरे मारो मेंहें आया है रहे है रहे ने हम घ। भ्ल्त हंभत परल कुछ आफ शे मुद मत मारो झाल फिछ जो घर से करें कर दो कर दो झाल उब अ प्रियो हुए है कुए पाश लोगों को चला कर राक कर दिया और चाहिए ले लो तेरा भास कर कहाई रहे वह मेरे पास नहीं है धर्मात्मा के गिरप्त में है पाथ लोगों को जलाने वाला भी धर्मात्मा ही है आई के बारे मैं गलत पात करता है हाँ तुको मरने वाला इंसान कभी जूट नहीं बोलता सचाई जाने बीना मुझे मारोगे तो बात भी देखो तुम भी जिन्दा नहीं बचोगे हाँ ये तु क्या कह रहे धर्मात्मा से बात कराओ क्यों पोल लगा रहे बताता हूँ जल्दी करो तब तुम को सचाई का पता चलेगा जर्मात्मा मैं बिहारी बात कर रहा हूं गजनी को खतम कर दिया हूँ सूपर बिहारी सूपर तुम मुंबई के हर्बर लाइन में ही नहीं उदर कांदी वली दर बोरी वली चर्च गेट के जो भी एरिया में जो चाहो वो कर सकते हो तुम्हें जो भी लड़की पसंद हो उसे उठा सकते हो मैं बीच में नहीं आए उस गजनी की लाश भी इस तरफ नहीं आनी चाहिए उसके टुकड़े टुकड़े करके चील और कवों को खिला दो अब पता चला ना 500 को मारने वाला वही है और बताता हूं गजनी तुम्हारे टुकड़े टुकड़े करने को कहने वाला भी वही है कि तुझे छोड़ दिया तो मेरे वहां पहुंचने से पहले ही फोन करके मुझे मरवा सकते हो आज के बाद शहर के किसी लड़की को तुस्से तकलीप नहीं होगी जिंदेगी में पहली बार अच्छा काम करने जा रहा हूं मैं पुद्धह कुद्धह कुद्धधव कर पिए थिए Nej खोखा जो तो पाय करशनी थोखा मुझको पच नहीं वो पाई वटा जिसने घर मेरा पच नहीं वो पाई शीन जिसके लिए लड़ा सब से लड़ता है अब उस से मुझे चार का दुष्मन बना है वो जीना शिकाया जिसने मुझे पार पीट पे उसने किया अपना बना के चला उसने जिसने दिये है सख्म मुझे दुनिया दूँगा उसकी जला जिसने दिया है धोखा मुझको बच नहीं वो पाए लूटा जिसने धर मेरा बच नहीं वो पाए दुखा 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 मां का प्यार मिला ना मुझे छोड़ गई वो रोते मुझे पाला मुझे हाँ जिसने जुर्म सिखाया उसने मुझे राहे थे गुनाओं की उसने मुझे हत्यार दिये उसने कराए जो भी जुर्म वो सारे ही मैंने किये किसके गरे विश्वास अब दुनिया में विश्वास है ही नहीं जीवन है ये रण भूमी युद करना है उससे मुझे दोखा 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 वा अश्या mint गजनी तुम कैसे जिंदा कैसे बचक यहीं ना नहीं कि तुम तुम है तुमनां कि बोलन तुमने जिसको कहा मारा, जिसको कहा गाली तो उसको गाली दी। जब भी मैं आपको भाई कहके बुलाता था तो आवाज दिल से निकलती थी मेरे, जबान से नहीं निकलती थी। पर तुम में से किसी ने भी मुझे अपना भाई नी समझा। तुमारे लिए तो गजनी का मतलब, घर का खुत्ता, एक महंती, जूटा कहने वाले एक नौकर है न? है न? मचली का दुश्मन जाल साप का दुश्मन चीटी, पुलिस का दुश्मन चोप और गुंडे का दुश्मन गुंडा ही है। नहीं चाहिए, ये का मुझे नहीं चाहिए, भरोसा करने वाले को जिन्दिगी भर की वाफा का ये सिला दिया तुने? तुम्हें अब सिंदा नहीं छोड़ूदा। अपने स्वार्थ के लिए तुम किसी को भी जला सकते हो, लेकिन जिनकी भलाई के लिए मैंने उन्हें बोलाया था, तुने उन्हें क्यों जलाया? उनकी तरफ से कोई बोलने वाला नहीं है, तो याद रख मेरा भी कोई नहीं है। ये मामूली आदमी तेरे जसुं की कैसे वाट लगाएगा ये देख लेना। क्यूं पांच लोगों को जलाया, क्यूं गजनी से दुश्मन ही लिए सोचके पश्ताएगा तू। भाई भाई कहकर पीट में छुरी भोकने के लिए अफसोस होना चाहिए तुझे। माफ कर दे मुझे, मुझे माफ कर दे, धर्मात्मा से कोई भी दुश्मनी करता तो उसकी मौद धर्मात्मा के हाथों से ही लिखी जाती थी, या इसी बात का बदला लेना चाहते हो ना, यहां से जिन्दा बच कर जाओगे तब ना, डरा रहा है क्या, मुझे पागल समझता क्या, दिमाग सिर्फ तेरे पास है, मेरे पास नहीं है क्या, तेरे आदमी तेरे साथ है, इसलिए हिम्मत दिखा रहा है, यह बता तेरा छोटा भाई का है, क्या, का है, फोन करो, फोन करो, फोन दे, फोन लगा रहे, भाई, यह पर छोटी का मोबाईल है, छोटी का मोबाई जब मैं जाओंगा तब बात करेगा अगर नहीं गया तो बात नहीं कर सकता चोड़ दो भाईया चोड़ दो भाईया मुझे चोड़ दो भाईया अगर मेरी बात सुनो मुझे जग्गू जाए अरे गजनी वो ये उठा का लाया है तेस ठाली में खाया उसी में छेट करता है धोके बाज क्या रहे कैसा धोका पांच मासूम लोगों को जिन्दा चलाने वाला तेरा भाई धोके बाज है भाई बहन प्यार अभिमान भरोसा विश्वास इनका मतलब जानते हो तुम लोग पांस साल पहले तेरे भाई को ड्राइविंग करके ले जा रहा था मैं अचानक हमारी गारी दुश्मनों के ट्रक ने उचाल दी तेरे भाई को कुछ न हो जा इसलिए एक हाथ से उनको और दूसरे हाथ से स्टेरिंग पकड़कर मैंने ब्रेक मारा सरफेर स्टेरिंग लगने से खून निकलने लगा इतने में किसी ने चांकू से वार किया पूरे शरीर पर खूनी खूनता का चीक आयते फिर भी मैंने उन्हें बचा लिया हॉस्पिटल में आग खुली तो मुझे दर्द नहीं हुआ मुझे इस बात की खुशी हो रही थी कि अपने भाई को मैंने बचा लिया किससे बात कर रहे हो ए धर्मात्मा अपने भाई को आखरी बार देखना चाहता है तो घर के बार जाकर देख वहाँ पड़ा है तेरा छोटा भाई उठवाले उससे जटकू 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 नहीं भाई शिनnova ठोकू जटकू मत हो हम सभी तुम्हारे साथ है खेजा उससे नहीं छोड़ा जाहिए को मेरा भी छोटा भाई है हम देख लेंगे हम ठीनों 20 जिन्ता है मैंने कहां नहीं जोड़ेंगे रोना मत अरे रोना मत भाई लजनी ने फोन क्या भाई दर्द हो रहा है चलन हो रही है अब तुझे पदा चला जिनको तुने जलाया उन्हें कैसा लगा होगा अब हरो तुसे याद करकर के रोह का मेरे घर का जूटा खाना खाने वाले चानवर हो तुम पीछे से वार करते हो मैं तुम्हें जिन्दा नहीं छोड़ूंगा घर पे बैठके बक्वास कर रहा है लेकिन मैं मैं मैंधान में उत्रा हुआ हूँ मेरा अगला शिकार तेरा दूसरा भाई है जिस दिन मिल गया उसे छोड़ूंगा नहीं अपने चाकू तल्वारे बंदू के जो कुछ भी यह सा तैयार रखना भाईया भाईया च्छोड़ना नहीं खतम कर दो उसको खत्म कर दो इस चलो रे भाई पाता नहीं जजिनी कही दिखाया नहीं देया बाई दूजनी काई दे रहा है इतना कुंछ हो गया मुझे पताया क्यों है इतनी इज़त नहीं है क्या मेरी तुमारी फाली तकलिप नहीं है क्या जी जी वह हम देख लेंगे आप डिपार्टमेंट के अदमी हो अब अपने काम पे जाओ काजल पर अब देखो यहां कितना सा नाटा चाया हुआ है कि अब उसे मिलना नहीं होगा क्या किसी से खबर पहुंचा दूंगी काजल काजल एक मिनियो उस दिन मैंने अंजाने में तुम्हें बहुत मारा दिल में कुछ भी नहीं रखना मुझे माफ कर दो काजल अरे तुम गजनी से प्यार नहीं करती तुमने ऐसा कहा है न पर वह बह में बहुत दिल से चाहता है तीधी तीजब रूए मत काजल गजनी गारी में बटाया है वो तुम से बात करना चाहता है कि अब बैठाव मुझे याद किया ना इसलिए आ गया तो समझ के बताना तुमने मुझे यही कहा था न तो कहने के लिए आया है तुम मुझे पसंद हो जिस दिन ये वास समझ में आ जाया उस दिन मैं तुम्हें बताने के लिए आ जाओ यह कहा था न पसंद नहीं हो कुछ भी समझ में नही तुम्हारी बात सच थी चल्दबाजी में प्यार नहीं होता वो सब एक भ्रम था नहीं तुम्हारे दिल में कुछ और है तुम्हें मारने का पश्टावा था इसलिए तुमसे शादी की बात की अच्छा हुआ तुमने मना कर दिया मान गए होती तो दो महीने में बदल भी सकता था समय देने के लिए دो साल भी हो जाए ना मैं तुमसे प्यार नहीं कर सकता तुम यह सी बाते क्यों कर रहे हुँ तुम्हें क्या पता कहने यहां से समझना चाहिए न समझ में आगर ना आए तो मेरी बास सुनी चाहिए कॉलेज में दिल की पढ़ाई कर रही हो नो तुम पुलिस मजे ढूंड रही है मिल गया तो हत्तर ही लगा के लिए जाएंगे उत्रों उत्रों जाओ यहां से जाओ देखा है देखा जब से बताता हूं ओके मानता हूं अरे यह तो मेरी चाकु से बहुत बड़ी है समझ गया ना शराफस से अंदर जाकर चुक चाप बैट जाए तो शराफस से कहो ना भाई हत्याद इखाकर डराते क्यूं हो जरा सुनिये क्या मैं यहां बैठ सकता हूं यह और तो किसी ठेक औरत का जासे की रानी नाम तो बहुत बड़ा है। तुम्हारी उमर कितनी है चपवीश साल अच्छा यह बताओ कहां जा रही हो क्या काम करता है इसी रूट यह क्या बात करते करते आचानक आवाज मर्दों वाली होगी तुमारी कमी ने सुनाए नहीं नहीं मेरे पती के आवाज क्यों और अवर्तों को सदाता है आज मैं तुमारी अरे बापरे कंडेक्टर को सीटी पकड़ना चाहिए खथियार क्यों पकड़ा है उससे सिर्फ हथियार पकड़ना आता है चलाना नहीं बाल बाल वज़ी गिया मैं तो गजनी कैलासबुर से रमीन बेचने वाले सारे किसान मुंबई आ रहे है रेस्टेशन कंफर्म बद्रीना तो वहाँ ज़रूर आएगा कागजात पर साइन करने से पहले उससे खतम कर देना चाहिए तहरी तो तो किउरे मुंझे बता ओवेना उससे मुंबई बिजवा दिया मुंबई यहा बढ़कर पैसा यह यह बात अगर गजनी को पता चली थो यह बात करेव नो किशान्स ही नहीं है आई कि सेन्स अपने आदमी का है बदिर्यात कहा हो तुम रेजिस्ट्रेशन ओफिस में हो भाई साब हाथ तो वहीं हो मैं वहीं आ रहा हूं कि इतनी स्ट्रीट में चला रहे हो नब्बे पहसे एक सो नब्बे जाने दो नहीं तो इंकाउंटर में नाम लिखकर तुम्हें शूट कर डालूँगा मैं अनदर क्या चल रहा है? रेजिस्ट्रेशन चल रहा है भाई मैं बाहर खड़ा हूं यह लीजी पैसा है पैसा दे रहा है बाई अंदर आजाओं क्या? अंदर साइण हो रहा है खजनी नहीं खजनी ए भाई भाई कहता था उसे एन टाइम पर सेंटिमेंट जाग सकते हैं बात में रेजिस्ट्रेशन है आप आजाईए काल झाल में बात मुट्रेशन है झाल मा अधन पृस्य मीड़ कालुम में लेख sitcom काल बा भाई कर दो इन पगज गोड कि उलाईए पालग कि वहोऊने इन पर कि अजएने पर देखा प्मद्रिंट कि व च्रूस्जमों जऑनadow कि बात जाईए इफ प्रम गा तो इस पर गोड़े इस युट मैं है युट द्रॉट कैसे कि पुर्षाण तुम जेकर करों कि करेंद हुआए काजमी करनी पैशे सकत्रों साव्य है बागा अल्दी वर दो! ओने ओने ओने! ओने ओने ओने! कि गवे हैंने! गोपी! बड्पी! ओपी ओठ! ओको वढ़े! उचुलत अनलुकारyi! जूब जिस्चुलत्Иमू हैंतु तुमेंसे लेकर द्याओ जाओ, जोओ मज़े, कोपी येस, राइट शोल्डर, जब ये होस्पीडर को अलेट कर दो ओके सर जल्दी से बहन कर दो पहले चलेगा, जल्दी से बहन के खलने चला किन वह तो अभी डॉक्तर पढ़े रही है, पोई बात नहीं कै चली साथ चलेगी तो अच्छा रहेगा, पॉन कर, गजनी को पता चलेगा तुस्ता होक्तों तो बाद में देख लेंगे, तू पहले फोन लगा देखा है देखा जब से तुझे कुछ और नहीं देखा मैंने एक तेरे सिवा जाने जा कुछ जाने नहीं मैंने जल्दी आजो दिल के तुम महमा हो, हाँ मेरी तुम जाहो बोलो तो जानम दिल हम चीर के दिख लाए गोली लखके गई है, हड़ी को कोई नुकसा नहीं हुआ है मैं मेडिसन लेके देती हूँ जल्दी लेक्या ये क्या, आपसा फेत का लेक्या है ये दवाईये डॉक्टर के पर्मिशन बना नहीं मिलेगे डॉक्टर, अब मेरा भाई कैसा है पूलिस, कंडे, लॉयर, डॉक्टर, लोग सभी मिलकर अगर प्लान करके ऑपरेशन थेटर में काटेंगे तो ऐसे कैसे रहेगा? पूरे 26 वार हैं, सिर्फ जान बच्ची है, जिन्दा भी है, लाश की नमान किया रहे हैं, बहुत गलत किया रहे हैं भाईया, भाईया मेरा नाम लक्षमी है, मुझे कुछ मेडिसन चाहिए, आप निकाल के रखिए, मैं लेके जाती हूँ कौनसी मेडिसन चाहिए मेडम? टू माइक्रो प्लास्टर, छे बैंडेज ठीक है, आप आजे ही मेडम, आजे ही सर, मैं लक्षमी ये लिजे दवाईया, दवाईयों की चिट्टी दीजे कितना हुआ? चारसो पिचासी रुपे हुए हाँ मैडम, दवाई की चिट्टी देने को बोला तो उसे पैसे नेकर जारी है दवाई की चिट्टी दीजे, दवाई की चिट्टी दीजे मैडम ये, क्या हुआ हाहा हाँ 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 कि अगर गोरे गाउं ग्रांट रोड यह सारे चेकपोश बहुत स्ट्रॉंग है उस रूट से वह मुंबई से बाहर नहीं जा सकता गोपाल लगर के बीच रास्ते से आकर गलीम फोर्ट रोड से निकल के गॉल्फ रोड के पीछे आकर इस तरफ जीपी रोड पे आने का मौका नहीं है उस तरफ मिट जोकी है माच एक पोस्ट है इन सब के इलावा एयरपोर्ट के पीछे एननपी गलोनी है उस दिन मेरे साले इन से बता था कि जब वो बात कर रहाता तो फ़्लाइट की साउड आ रही थी वह उपर उड़ने वाली फञाइट नहीं थी एक जाओ अजय है, गजनी बात करो गजनी, गोपी कहा है यार, उसे पुलिस ने अरेस्ट किया है गजनी, उसे कुछ भी नहीं होगा, डॉक्टर बैन को बुला, क्या बात है मुझे बताओ गजनी, डॉक्टर बैन से कहना, कि मुझे गोली लगने की बात वो काजल से न कहे, पेचारे, काजल से मत कहाना पेचारे, कौन हो सकती है। उसका चकर किसी लड़की के साथ ता क्या? वो भीयारी एक लड़की को उठा लग गया था, तो हम सभी गई थे यह वो लड़की कौन थी पता है? पता है। जब पूचा के उस लड़की को पैचानते हो तो बिना शर्माय बोल रहे हो कोरस में थू तुम मुझे एवॉइड करोगे और मैं खुशी से रह लूगी यह कैसे तुमने सोच लिया मुझे सब कुछ पता है तुम अपने आपको दोका दे रहे हो तुमें दोका पसंद नहीं है ना मैं तुम पर भरोसा करती हूँ चौक्यों रहे हो तुम अजार कुन कर दो मैं नहीं डरगा तुमने अपना रास्ता बदल दिया तुम्हारे वजे से मेरी जिन की बरबाद ना हो यहीं सोच रहे हो ना तुम यह सच नहीं है तुम नहीं मिलो के तुम मेरा जिना बेकार है जिस पर भरोसा किया उसी ने धोका तुम्हें एक साथी की जरुवत है, मैं हूना, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहू नहीं, शर्माय बिना मेरे गले लग जाओ, अगर रोना चाहते हो, तो जी भर के रो लो, दिल के अंदर का बोश हलका हो जाएगा, जीवन में नया भरोसा मिलेगा, और नई हिम्मर्द मिलेग जो मुझे पचाने के एक होई नहीं था, उस वक्त तुम अकेरे सब का सामना करके, तुमने मेरे हिर्फासत की, अब इस मोर्पे मेरा भरोसा तोड़के, मेरे दिल में नफरत पैदा करने की, अब बिलकु पोशिश भी मत करने। थोड़ी तुम चंचल हो, थोड़ी मासूम हो, खूबी है तुम मेला को हम क्या क्या बतलाएं दिल के तुम महमा हो, हाँ मेरी तुम जाहो, वोरो तो जानम दिल हम चीर के दिख लाएं ये भोली भाली दिल नशी, प्यारी प्यारी आताएं, ये हौले हौले करती जादू गरी थोड़ी तुम चंचल हो, थोड़ी मासूम हो, खूबी है तुम मेला को हम क्या क्या बतलाएं मैं रूप की हूँ रानी, तु इश्क कहे राजा तनहा मेरी जिंदगी, तू बन के बहा राजा आहा तेरे नाम की पहनी है चूड़ी, तेरे नाम का ये कंगना है मेरी भी चाह यही, मैं बनू तेरा ही सजना थोड़ी तुम चंचल हो, थोड़ी मासूम हो, तू भी है तुम मेला को हम क्या क्या बतलाएं लाज पू़ी यह जिलाएं दो वे लोड़ी, वोड़ी जिलाएं घ. र. ग. ग. य. ग. ड. ग. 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 ऑ. ग. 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 किसे रहा है देखा है जब से तुझे कुछ और नहीं देखा आथों में है तेरे मेरी चाहत की रेखा है कर दी तेरे हबाले जबानी प्यार का तू ले ले रे मजा पन गई अपनी प्रेम कहानी अब होंगे ना हम तो जुदा थोड़ी तुम चंचल हो थोड़ी मासूम हो तू भी है तुम मेला को हम क्या क्या बतलाएं अरे गजनी की खातिर एक कार चुरानी है तो यहां क्यों ले आयो भाई आर से आने वाला कोई भी बेगती यहां उतर का पिशाब करता है यह पेड यह जगह यहां से आने वाली बदबुदार बास तुम्हें पता नहीं चल रहा क्या लेकिन तुम्हें अपना टैलेंट है उस तरफ से कार आ रही है अने दे आने दे मेरे तरोघ्टने निंगतन इस को देते हैं अपना काम पूर करके हमें गारी वापस देता है इसे हम चोरी के इस लीवा प्लेस पर झालता चोड़ है इस इस घाड़ी वाला पुलिस पर पूप्लेंड करता है फुलीस यहां वहां गारी को ढूंटी है जाड़ी मिलने पर उसके सारे पार्ट से निकाल कर राजी बोडी ले जाकर उसके हाथ में दे दिया देती है न अरे उसका क्या नुखसान होगा इंसुरेंस किया होगा न वो एक हजा गाडियों के बतले में एक गाडियों को इंसुनेंस देते हैं तेरा से उक्षरी बढ़ा है दमाग तो है नहीं उल्लू का पट्टा आप चुप भी काल चुप जा आपके बाद तेरा दिमाग कहा से आया भाई वही तु मुझे पता नहीं याद आपके बाद कर रहा हूं कियों फटा हुआ पोस्टर बन गया है ने तिरा भाई आप पता चला मैं क्या हूँ तेरी तो समझ गया ना अब समझ में आया धोका कैसे कहते हैं दुख कैसे कहते हैं सर से लेके पैर तक सरसराहट हो रही होगी ना शौक लगता है जैसे तुझे जि तूटे पतीले भटे बासकेट की तरह वेस्ट बन जाएगा मैं चाहता तो एक पल में उसे खतम कर देता अगर वो मर जाता तो पहले दिन दिये चला कर दूसरे दिन दूद पिला कर और सुला दिन में पिंड दान करके उसे भूल जाता रोना पड़ेगा तडब तडब के जिन्दगी भर उसके लिए तेरे दिल में दर्द होना चाहिए सड़ा हुआ आम है वो जिन्दगी बंचूस बना कर पीना दोखे बास कहीं का मेरे घर का जूटा खाना खाके बड़ा हुआ है तो देरी बॉड़ी को काट के अगर चील कवों को नहीं खिला जाता तो मेरी ब अधर जाओ तुम लोग अधर इससी तरह द्लबता हुआ नहीं देख सकता आप बाहर जाओ तुम लोग वै क्या वह वा किया कर रोगा था था जूटोटों भाई हुआ जवा साफ़ करिए रवार तुम आवार ये तावार ये तफिटरी तावार ये तावार यूसरा ये तावार ये तौम नौसराब हुआ वो इस समय कहा है बता मज़े अपने जीजा को ले जाकर उस लाम एरिया के सभी लोगों को उठा कर लेया आऊचर लोगों को ये लिग्विषा बादेखँ इनको सीम कार्ट देने वाला डिलर या सेल्समें उनके बारे में कुछ डिटेल्स देंगे तो हमें आसानी होड़ कि अगर दूसर का गुस्सा निकाल रहे हो साहब अगर यह वर्दी तुम्हारे बदल पर ना रहना तो कोई भी तुमारे उपर हाथ उड़ा सकता है वहुत मस्ती चैनली है तुष्को सब के सामने मुझे सामना करती है अंदर जेल में ज्याल कर तेरे हाथ में डोडान करती है वह साथ सिमकार बेचने वाली यही लड़की है सब्सक्राइब पूरे पच्पन के से कौन मिलेगा बोल कर देख रहा है वो सब केर तुम पर लगा दूगा और जब तुम को अंदर डाल दूगा तब पता चलेगा कोई लड़की उसा मिले आती अमा वो दीबी है ना सर बंचे को कुछ मट करें लोग और अ कश पहले नियूग गटने के सब्सक्राइब लो ना सर सर इसे सिमकार दे कर हज़ता करने वाली एक लड़की है सर उसका पता चल गया नगिए नमास्टे, आईे भागा जाज़िका, जली हासे आपसे जली क्या जली हासे जली हासे इस उमर में इतनी नाच रही है तू उसे हर रोज मिलने चाहिए न तू बदा, नहीं कर तेरे बदन पे कीड़े छोड़ दूंगी बड़ा आरा मिलेगा तुझे तुम इंसान हो या शैतान, तुम भे थो असल में एक औरत हो क्यों पासुम नड़गी को इतनी तकलिफ दे रही हो सर कॉलिस चुराने वाला मिल गया है, काउन है वो सुमो सर, लेकिन चोरी तो कॉलिस का हुऊ है ना अपनी टोपी ड्रेस निकालकर मुझे दीजिया इसमें डूपकी लगाईए इसके अंदर जाना है ए गजनी पूछा तो तलाब को क्यों दुखा रहा है आपने गजनी हाथे के बारे में पूछा थे ना वो इधर ही आता है मैंने बता दी अबास चलता हूं गजनी को पूछा तो तलाब दिखाता है आप गजनी हाथी के बारे में नहीं किसी और गजनी के बारे में पूछ नहीं थे तो तब ही कह देता कि मुझे पता नहीं गजनी क्या हुआ अपने गोपि और शुशी को धर्मात्मा ने मार के तलाब में डाल दिया है अपने एरिये वालों पर जूटे इल्जाम लगाकर अंदर कर दिया है काजल को भी अंदर कर दिया है गजनी मैं उसे चोड़ूंगा नहीं मैं आप भी चाहता हूं उस एसपी क झेलिक चोनफ पृततौक कर दिता है घार धॉल tonight हए ज्टी का पथि राजराम बन गए सेंटिमेंट भीच में आ रहे हैं नहीं तो कब का हद्म कर दिता है अ चीजा इंसानियत पाकी है तो हत्यारा है धर्मात्मा उसे अरेस्ट करो या फिर जलाने वाला है भासकर उसे अरेस्ट करो और हवालात में जो दो आदमी मारे गएं उनकी छानवीन छोड़कर पोस्ट का रोब दिखा रहा है पोस्ट माटम कर दूँगा दिधी का पती है इसलिए बच गया है नहीं तो कब का खत्म हो जाता अब देखना तेरी तो दोनों एक साथ मरोगे तेरा गुसा जायज है दिधी मैंने जो किया इंसाब के लिए किया ये बताने के लिए नहीं आया हो मैं तो दिल है कोई फोन किया था क्या नहीं तो तुम क्यों इतनी चुपके से बात कर रहे हो घर पर कोई आया है क्या नहीं तो कोई नहीं आया कि मेरी पत्नी जिस हेसाहप से मुझसे फोन पर बात कर यह लगता कि वो गुलाम बन कर दड़ से इल गई है वी रहमी से पांच लोगों को जला कर राक कर दिया दिया अपने पती को मेरी गलती के लिए मुझे आरेस करने के लिए कहो मेरी मा के बाद मुझे प्यार करने वाली तो हूँ उसके बाद वो लड़की बिना कुछ हो गया है कना संस प्टार बश्तंते को तो कि हम चंपने रहों मैं बदाग्भान की हर रोजमत करती हूं ताकि सब कुछ ठीक हो लेकिन कुछ भी तो ठीक नहीं हो रहा है इसकि लेकिन तुमें कुछ नहीं होना चाहिए मेरे लिए यह जरूरी है क्तुम्हारे लिए त पूली सेशन यह नहीं होंगे अभी भी वहां नहीं होगा तुम्हारे फोन करने के तरीके से समझ क्या होगा मैं यहां हूँ का है तुम पर जाकर देखो तुम पीछे जाकर देखो फूटो उसे रही जोड़ना उसको कैसे भी बचके निकलना नीचे यह बैदीकता हूँ क्यों अपने पती को एक ही पेट से जनम लिए अपने सगे भाईयों को दुखा देती है तेरे चेहरे के पशीने से ही नहीं तेरे दिल की धड़कन से मैं आचानी से बता सकता हूँ मुझसे जुट बोल रही है इससे सचाई निकलवाने के लिए आया है तेरा अपने क्यों तो कैसे नी बोलती तेरे इन होटो कर उसके होटो से चम्मा करवाओंगी मैं तो कि अजिए जल्दी करो एश जल्दी करो एश जल्दी करो गिजणी कि यह होल दार क्या है यह सब के फाईयाल लिखे भीना जमाल लड़की को शेमांगी को चौकी मेरा का रिज़त लूटने की कोशिए करेंगे तो और क्या होगा तुम चुम्चा में फिरो तुम चुम्चा में फिरो कई तुम तुम्चा में फिरो करदो करेंगे कई करेंज में का जे ख करेंगे करेंजी मेंżyć कि भीज़ कि अँ़ा कट झाल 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 वह कर दो बाखर पिरे रह इध यह ओना पिर्व कर दो बाद़ लुगुभ नवे ओना आय नवे विट प्रूग्या आय वे विदाब विद लुगुग पर फ्रूज विदे विदे ए रहा है था यह और दुट्या ग्टब कि अज़ लग गगाँ एकूर एकूर लेगाँ एक पा मेरे भाँ पांगर एकूरिवाँ करें शोो उड़ाँ ज़ते है जड़गाँ लंग टारी लेगाँ जड़ाँ येफ जूराँ लोगगाँ लेगाँ एज़ाँ जड़। कर दिए! पुझे दो अब आचे दो भाई बोला ना अब नहीं जलाओंगा अब भासकर पांट लोगों को जलाने वाला जलाद है न तू अब सिर्फ एक जान चाहिए इसे जलाकर भाग जा नहीं गजनी 15 साल का रिष्टा गजनी विश्वास क्या ए लोकना तू इसे जलाकर भाग जा जी तुमर जा ये दिखा तुने 15 साल कारिश्टा नहीं भाई भाई मुझे बदबारो भाई मुझे बदबारो हो जी हो हुए! लए करना घँज़ दूए हुए? हुए ट whiskeyruit áo, हुए 형 up और ऐन करेंगा हो फो चुछ Wir थुछ रहल हुँ कि आज के बाद एक कदम भी आगा बढाने की ज़रूरत नहीं इंटेलिजेंज रुबोट ट्यार हो रही है कि इसी भी वक्त जीम की टेबल पर आ सकती है उसके बाद रियक्शन बहुत भयानक होगा गजनी को लिया बोला तो हाल कर आगए तुम मेरे खेल को मैंने रहे चाहिए यही सब लोग देश में समझ रहे हैं मेरी इज़त निकाल दी बैंडरा में दो वड़ी बीच पर दो जले हुए शब बिना मतलब गलत केस लगा कर तीस लोगों को अरेस्ट पुलिस टेशन को जला इसी के बारे में कुछ भी नहीं सोचूंगा मैं उस कमीने को किसी भी हालत में जिन्दा नहीं छोलूगा बोलो काजल बात करो मैं जल्द ही तुम से मिलना चाहती हूं पताया भी तुम कहूं कलकत्ता पार करके वांगलादीश जा रही हो मैं मैं देखना चाहती हूँ मुझे कुछ हो जाएगा जिन्दगी में मिल पाऊ किया नहीं यह सोच कर डर रही हो न तो डरो मत मैं तो ने जरूर मिल गूँ करेक्ट इस एरिया में न्यू बोंबई के सिग्नल बतल रहे हैं इसी जंगल में वो कहीं छिपा होगा है भाउचा दक्का भाई पांचा बड़ा का मधू सबको ढूड़ने के लिए बोल देना मैं भी उतर रहा हूं मैदान में अधर दो कि अधर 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 जाएगा भाई गजनी के अधर कपता चल गया चलो रहे जल्दी चलो गजनी डेविड को पॉलीज ने पकड़ लिया है अब तुम्हें धूनते हुए एसपी यहां आ रहा है पता है मैं उसे संभाल लूँगा तुम लोग जाओ यहां से क्या गजनी क्या बात कर रहे हैं मैंने कहारा तुम लोग जाओ सर कुछ और फोर्स की जरूत है क्या नो सिर्फ पांच मिट का जंगल हो रहा है ज्यादा फोर्स ले जाएंगे तो अलर्ट हो जाएगा और भाग जाएगा इतना ही नहीं हम उसे जिंदा नहीं पकड़ने वाले खतम करने वाले हैं सेलफोन सालेज पर रखना दोनों इस तर कि अगरे आएगा अगरे आएगा एगा अगरे अगरे पूश्यों तम गाली दाश्ट नाई पर आओ एजी जा काली दाश्ट खाली हो गया एगा पारा तू थ23 दिसम उन्मुवाम इसारी जाई द़्थत कर साथः आश मेरे आएगा पर आओ सेलबरे पर इसके temos चंड़ने परदिफ हैं Dad पर्षके ड wildकांों तर खाले एगां वाले एगां वाले पया आविशenkय हो पर और जांश्यों रहicaं डियागा चैर तबस्ट उस्ट वोच मैंने हैं। जीजा पुर्शोत्म भी खलास हो गया कहा परा तू तो में इले गात कोपड़ी उडा दूंगा ढ़ात उपर कर Haaayy! कि मार उचका कि कि एव कुछ को कि कि एव कि है कि है कि हरे अचर्वात्पार नवी मंबई के जंगल में गनि को मैंने बंदी बनाया हुआ जल्दी से आजाओ। मैं वही पर आ रहा हूँ। उसे जाने मत देना। कि अनी है? कि या निए नाओना जिजा नाओना जिल दे आने जिजा नाओना खालो जदी, फगलो हो से! हे, धर्मात्मान! तेरे पापों का हिसाब नहीं है और तेरे जलाए हुए लोगों का हिसाब भी नहीं है क्योंकि उन्हें तुम से ज्यादा मैंने डराया कि इस एराया जिलाए। एर्लाए… एर! Haa! कर वकुल मोई्ना दiffany खवार ओाला ओाला अन्या खिर्ण character बार्ण आप्पर्ण बार्ण सिर्ण पार्ण पुर्ण लार्ण सिर्ण! और वे जब्ष्चों और क्या सोचता है तुझे इतनी आसानी स्मय यह एतनी और जानी दूंगा मैं मैं जाहता थो Katrina देखर तुझे बार सकता हि आ था मैं लेकिन जीना मुश्किल है और टड़ तरब का जीना तो और भी मुश्किल होता है जब ये गुनाहों को मरते समय इतना तड़बना पड़ता है तो इतने गुनाह करने के बाद क्यूं नहीं तड़बेगा तु तेरे जैसे मेरे जैसे गुंडा गर्दी करने वाले सारे लोगों को समझ में आना चाहिए कि अपने आपको शहर का बहुत बड़ा एक गुंडा समझते थे ना बटा हुआ पोस्टर बना दूँगा तुझे किसी को मूर दिखाने लाइक नहीं छोड़ूगा अपमान से तु घर से निकले निकले तो लोग से थुके और उस अपमान से अगर तु मनना चाहे तो तू ब पैसे के लिए अंसान का खून पीने वाले अगर तु जीना भी चाहे तो साइन के बेना अंगुठा लगाए बेना खाने के लिए हाथ नहीं खिलाने वाला कोई नहीं तड़ब तड़ब के मरेगा तू आज के बाद ना तू खा पाएगा ना पिछवाला धो पाएगा और भीक मांग पाएगा क्या देख रहा है मुझे क्या करूंगा ये सुत्र है जान लूगा तो जान जाने तक दर्द होगा अब आज बना दूगा तो मर्दे दम तक दर्द पेगा नहीं गज नहीं अब समझ में आया एक मामूली आत्मी चाहे तो क्या नहीं कर सकता मैं दिल्ली जा रहा हूँ तुम लोग भी कहीं चले जाओ हम यहां रहेंगी तो पुरानी दुश्मनी निकालने के लिए फिर से गलत रास्ते पर चल पड़ेंगे ये सोचना गलत है कि लोग हमें देखकर डरें इमांदानी से रहूँगा तो शांती से जीऊँगा चलता हूँ गजनी एक बसना यार रवी चलता हूँ दीडी जा रहा हूँ ये लो सुनो पहले आप मुझे ये बताईए कि हम जाका रहे हैं हम दिली नहीं जा रहा है पूना जा रहा है आज के बाद मैं कहा रहता हूँ ये किसी को पता नहीं होगा तुम्हारे साथ हमेशा रहूँगा का था न इसलिए का रहा है का रहा है का रहा है कर दो कर दो दो कर दो